सुप्रभात बच्चों, आज हम आपके व्याकरण का टॉपिक लेंगे अनुच्छेद। अनुच्छेद में हमारे पास दो अनुच्छेद हैं, होली का त्योहार और हमारा राष्ट्रीय ध्वज। ध्वज का मतलब है हमारा राष्ट्रीय झंडा जो हम लहराते हैं। तो होली का त्योहार, होली के त्योहार के बारे में हमें बताना है। अनुच्छेद जो है उसका मतलब है एक छोटा पैराग्राफ जिसमें आपकी वर्ड लिमिट जो है वो 100 से 120 वर्ड्स होंगे, इससे ज्यादा नहीं होंगे। निबंध जो है वो हमेशा बहुत बड़ा होता है। हम सभी जानते हैं कि निबंध में हम एक दो पेज लिखते हैं, एक हजार से बारह सौ शब्द के करीब होते हैं, पर अनुच्छेद में हम एक छोटा सा पैराग्राफ लिखते हैं जिसमें सौ से लेकर 120 शब्द होते हैं। तकरीबन आपकी 12 या 15 लाइनें जो हैं अनुच्छेद में बनती हैं, इससे ज्यादा भी हो सकती हैं। आप अपने वर्ड्स के हिसाब से, ये नहीं है कि आपने गिनती करने बैठ जाना है जहां आपको लगे कि आपकी 16-17 लाइनें हो गई हैं, it means कि आपके वर्ड्स जो हैं वो पूरे हो गए हैं। बहुत बड़ा ना लिखें, अपने शब्दों का चुनाव जो है, मैं हमेशा कहती हूँ कि जब भी आप लिखते हैं मुश्किल शब्दों का चुनाव ना करें, क्योंकि मुश्किल शब्द हमेशा आपके नंबर कटाते हैं। वर्ड जो है वो इजी चूज करें। आप सबको पर्यायवाची आते हैं, आप सब जानते हैं कि इस वर्ड का और क्या हो सकता है, जिसकी आपको स्पेलिंग अच्छी तरह से आते हैं, आप वो जो शब्द है उसे चुने। ठीक, होली का त्योहार आपकी बुक में भी दिया गया है, जहां अनुच्छेद लेखन दिया गया है। 199 पेज, 199 पेज जिसको आप बोलते हैं हिंदी में 199, ठीक। वहां पे तीसरा पैराग्राफ होली का त्योहार दिया गया है। अगर आप अपने आप से लिखना चाहते हैं तब भी लिख सकते हैं, आ, बस अपनी जो वर्ड्स हैं उनका ख्याल रखें, स्पेलिंग्स मिस्टेक्स ज्यादा ना करें। ठीक, तो यहाँ पे पहला, पहली लाइन है, होली का त्योहार फागुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है। आप सिंपल इस तरह भी लिख सकते हैं कि होली का त्योहार फागुन में मनाया जाता है। अगर फागुन याद नहीं रहता तो होली का त्योहार मार्च महीने में आता है। सिंपल, पहली लाइन यहाँ से शुरू करके आगे पूर्णिमा के रात को नगर के चौराहे पर, तो इससे पहले आप क्या लिखेंगे कि होली से एक दिन पहले होलिका दहन जो है वो किया जाता है, लकड़ियां जलाकर होलिका जलाई जाती है। ठीक है, होली से पहले एक दिन हमारे यहाँ नहीं चलता पंजाब में, लेकिन जो लोग उत्तर प्रदेश से हैं या बाहर बिहार वाली साइड हैं, वो एक दिन पहले होलिका दहन करते हैं खूब जोर शोर से। जैसे हम लोहड़ी जलाते हैं वैसे होलिका जलाई जाती है, वैसे लकड़ियां जलाकर होलिका दहन किया जाता है। इसके पीछे की स्टोरी किसी को पता है? वेरी गुड। और बताइए, होलिका दहन की स्टोरी किस किस को पता है? आपको पता है? हाँ बोलो।
जब विष्णु जी का एक छोटा भक्त
हाँ भक्त प्रहलाद, शाबाश।
प्रहलाद के जो पिताजी थे वो बहुत ही ज़्यादा निर्दयी थे। उन्होंने अपने उस प्रहलाद से प्रहलाद के प्रति विष्णु जी की भक्ति कम करने के लिए उन पे बहुत सारे अत्याचार किए। एक दिन उस प्रहलाद के पिताजी ने अपनी बहन होलिका को होलिका को जिसको, जिसके पास एक ऐसी शक्ति थी कि वो आग पे अपना कीमती चोगा पहन के बैठेगी तो उसको कुछ भी नहीं होगा। इसी तरह प्रहलाद के पिताजी ने होलिका को, प्रहलाद को आग की, आग के ऊपर गोद की।
गोद में लेकर बैठ जाना, बैठिए वेरी गुड शाबाश। बहुत अच्छी बात है कि आपको जो अपने संस्कृति का ज्ञान है, हमें घर में हम बहुत सारी कहानियाँ पढ़ते हैं। तो होलिका दहन के पीछे कहानी क्या है कि प्रहलाद नाम के एक भक्त थे और वो विष्णु का बहुत ज़्यादा भक्त था, छोटा बच्चा था, हर वक्त विष्णु का नाम जपता रहता था और उसके जो पिताजी थे वो एक राक्षस थे जिसका नाम हिरण्यकश्यपु था। तो हिरण्यकश्यपु का बहन थी, उसका, उसे एक वरदान था कि वो आग में जल नहीं सकती थी। तो जब हिरण्यकश्यपु उससे बहुत दुखी हो गए प्रहलाद से तो उन्होंने क्या किया, होलिका को बोला कि तू इसको अपनी गोद में लेकर बैठ जा, ताकि क्या है कि ये जलकर भस्म हो जाए, क्योंकि ये भगवान का नाम लेता रहता है, ये मुझे सर्वश्रेष्ठ नहीं मानता है। तो ऐसा ही किया उसने, जब वो गोद में लेकर प्रहलाद को बैठी तो प्रहलाद ने भगवान का नाम जपना शुरू किया। तो क्या हुआ कि प्रहलाद बच गया, जबकि होलिका जो है वो उसमें दहन हो, जलकर राख हो गई, जबकि उसको वरदान मिला हुआ था कि आग भी उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं सकती। तो इस तरह बताया गया है कि ईश्वरीय जो बहुत ज़्यादा शक्ति है। आप इसका थोड़ा सा वृत्तांत अनुच्छेद में दे सकते हैं कि होली से एक दिन पहले होलिका दहन किया जाता है। बड़ी बड़े चौराहों में लकड़ियाँ इकट्ठी करके जलाई जाती हैं। ये इसलिए जलाई जाती हैं क्योंकि पुराण काल में कथा है भक्त प्रहलाद की, ठीक है। अगर आपको स्पेलिंग नहीं आते प्रहलाद के या इस तरह होलिका के या लिखने में प्रॉब्लम है तो कहानी मत लिखना। जिसे आते हैं वो दो लाइनें लिख सकता है कि प्रहलाद को आ, सबक सिखाने के लिए उसके पिताजी ने उसको जलाने की कोशिश की, लेकिन होलिका को वरदान मिलने के बावजूद भी वो होली में जलकर राख हो गई। तो तब से ये होलिका दहन जो है वो किया जाता है। ठीक है जी? हाँ बेटा बोलो।
मैम हम ये लिख सकते हैं कि होली का त्योहार वृंदावन और बरसाने में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है।
हाँ बिल्कुल। वहाँ की होली तो सबसे ज़्यादा जो प्रसिद्ध है। आप लिख सकते हैं कि होली का त्योहार अगर पूरे भारत में कहीं बहुत उत्साह तरीके से मनाया जाता है तो वृंदावन में मनाया जाता है। बरसाने की होली जग प्रसिद्ध है। कृष्ण और राधा की रासलीलाएँ जो हैं वो बहुत दिन पहले शुरू हो जाती हैं। उसके बाद वहाँ फूलों की होली जो है खेली जाती है। ठीक है? आप इजी शब्दों का चुनाव करके आप कुछ भी लिख सकते हैं। मटेरियल हमारे पास बहुत सारा होता है। जब हम दिमाग पर ज़ोर देना शुरू करते हैं तो हमारे पास बहुत सारा मटेरियल होता है। पर चूँकि क्या होता है कि हम एग्ज़ाम में बैठे होते हैं तो स्ट्रेस की वजह से हमें कुछ भी याद नहीं रहता, ना याद आता है। तो कोशिश क्या करें, अनुच्छेद और लेटर जो है ना बेटा, वो एक या दो दिन पहले कॉपी पे लिख कर देख लिया। जब आप दो दिन पहले भी कॉपी पे लिख कर रख लेते हैं या देख लेते हैं तो आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है? कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर आप इमीडिएट सोचें कि मुझे तो आता है, मैं वहाँ पे जाके लिख लूँगी तो आप ज़रूर कोई ना कोई गलती करेंगे। तो दो दिन पहले प्रैक्टिस के तौर पे जब आपको छुट्टी होती है, आप सब जानते हैं प्रेपरेटरी हॉलीडेज होती है, अब सबसे पहले मुश्किल काम किया करो। ग्रामर तो इजी है, याद हो जाती है, एक बार लिख के देखी, वो भी वो लिखो जो मुश्किल शब्द है, जो इजी शब्द है वो आपको पता है, आपको याद ही करने हैं, ठीक है? मुश्किल शब्द हमेशा लिख के देखा करो। जब आप एक चीज़ एक बार लिख के देख लेते हैं तो हमेशा के लिए आपको याद रह जाती है। तो वो ना भूलने वाली, हमारा जो माइंड है, आप सभी जानते हैं कि बहुत कॉन्शियसली काम करता है। और जब चीज़ें हमें याद नहीं होती हैं तो सुबह अगर पाँच बजे उठकर आप उन चीज़ों को सिर्फ़ तीस बार लिखते हैं तो परमानेंटली वो आपके दिमाग में हमेशा के लिए जाती हैं। चीज़ें याद रखने के बड़े सारे फॉर्मूले होते हैं, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम ध्यान नहीं देते हैं। सबसे अच्छा टाइम क्या होता है जब आप सुबह सुबह उठ जाते हैं छह बजे के करीब। कभी कोई चीज़ याद नहीं हो रही है, कोई बहुत मुश्किल आ रही, मैं आज आपको थोड़े टिप्स देती हूँ एग्ज़ाम के, कोई सम जो है वो नहीं कर, समझ आ रहा, बड़ी परेशानी हो रही। तो रात को जब सोना है ना, उस सम के बारे में अपने दिमाग में रखना है कि ये नहीं आ रहा मुझे, इसका ये हल हो सकता है या ये हो सकता है, बस सोचते हुए सोना है। और आपका माइंड इतना पावरफुल है कि सुबह तक वो आपको इसका सोते सोते आप सो जाएँगे, उसके बाद आपका दिमाग चलता रहता है। आपने चूँकि उसको क्वेश्चन दे रखा है कि ये वाला क्वेश्चन कैसे करना है तो वो इस पावर में ही लगा है कि इसको कैसे सॉल्व कर। सुबह छह बजे के करीब अगर आप क्वेश्चन को दोहराते हैं, उसका करेक्ट आंसर आपका दिमाग आपको देता है। दिमाग आपका बहुत पावरफुल है, हम उसे यूज़ नहीं करते अपने तरीके से, ठीक? तो जब भी कभी कोई मुसीबत इस तरह की फंसे जो आपको कोई भी क्वेश्चन है नहीं याद हो रहा, नहीं याद हो रहा, उसको छोड़ दो। बार बार जब उसको पढ़ोगे ना तो वो बोर्डम कल आपके दिमाग पे छाएगा और फिर वो कभी याद नहीं होगा। उसको छोड़ दो, सब इजी चीजें याद कर लो। जो मुश्किल रहता है वो रात को उसको पढ़ना नहीं है, एक बार पढ़ा और सो गई, और रात को अपने दिमाग को कह देना है इसका क्या आंसर हो सकता था? इसका ये था, मुझे तो आ ही नहीं रहा यार, हेल्प मी। एक बार अपने अपने दिमाग को बोलो कि जस्ट हेल्प मी, और फिर सो जाओ। सुबह छह बजे आपका दिमाग इतना एक्टिव होता है कि आप अगर उठ के वॉशरूम भी जाते हो तो आपका दिमाग आपको वो क्वेश्चन का आंसर बताना शुरू कर देता है। ये अलग बात है कि हम अपने दिमाग की सुनते नहीं, ठीक है? तो मुश्किल जहाँ एग्ज़ाम में होगी, जो चीज़ मुश्किल लगती है उसे रात को आपने सोकर, मतलब सोने से पहले उस रात को रिकॉल कर लेना है कि ये चीज़ मुश्किल है, मेरे बस की नहीं है, तू मेरी हेल्प कर। और सुबह दिमाग आपकी हेल्प करता है वो चीजें याद करने में, वो चीजें आपको बताने में, ठीक है बेटा? एग्ज़ाम में एग्ज़ाम पास करने बड़े आसान है, तरीके होने चाहिए। तो हम कहाँ थे? त्योहार पे। होली का त्योहार की जितनी लाइनें आपको समझ में आती हैं, जितनी याद होती हैं, एक दिन पहले कॉपी में लिखकर देख लें। रात को एक बार पढ़ के सो जाएँ, फिर दोबारा कुछ याद करने की जरूरत नहीं होगी। चाहे वो दो दिन पहले करें, चाहे तीन दिन पहले करें, लिख के देखना है और रात को उसको पढ़ के सो जाना। सुबह अपने आप उस आपके दिमाग में ये सारी बातें रहेंगी। जब आप एग्ज़ाम करेंगे आप भूलेंगे नहीं, ठीक है जी। अब आइए दोबारा फिर, अब यहाँ लिखा है कि ये त्योहार हमारे देश के सभी हिस्सों में बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। वृंदावन में ये त्योहार विशेष उत्साह के साथ मनाया जाता है, जैसे कि अभी उसने बताया। यहाँ के लोग 45 दिन तक इस त्योहार को मनाते हैं। ये पहली बात पता चली, मैंने पढ़ी नहीं थी। वेरी गुड। 50 डेज के करीब, मतलब दो तीन महीने पहले से शुरू हो जाता होगा वहां पे ये सेलिब्रेशन।
बहुत रश था और सभी तैयारी में लगे थे।
वेरी गुड। तो देखो, कभी जाने का मौका मिले तो कितनी अच्छी बात है, क्योंकि ये त्योहार भगवान कृष्ण अपने भक्तों, गोपियों और ग्वालों के साथ मनाते थे। पूरे फागुन मास में वहां मिठाई, पकवान, रंग गुलाल और मौज मस्ती चलती रहती है। सभी घरों में गुजिया बनाई जाती है। होली में सबको पता है कि अच्छे ढंग से गुजिया बनती है। गुजिया क्या होती है? मैदे का एक, जिसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स और सूजी के साथ चीनी डाल के बनाई जाती है, ठीक है। खासकर बच्चों को ये त्योहार बहुत पसंद है। ज्यादातर होली के आसपास सबकी वार्षिक परीक्षाएं होती हैं, इसलिए थोड़ी परेशानी होती है, पर खेलने की इच्छा रखने वाले इसे खेल ही लेते हैं। मैंने पहले कहा कि जो एग्जाम आते हैं, ठीक है, पर फिर भी हमें टाइम अपनी चीजों के लिए निकालना चाहिए। एग्जाम पास करना आसान होता है, हम उसे बोर्डम करके मुश्किल बना देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो आपका दिल करता है कि मैं अपने दोस्तों के साथ होली का त्योहार मनाता हूँ, हम खूब घूमने जाते हैं, हम पानी के गुब्बारे भरते हैं, हम एक गुलाल एक दूसरे को लगाते हैं, ठीक है। आप लास्ट में, अब इसने इन्होंने कुछ नहीं लिखा तो आप लास्ट में लिख सकते हैं कि कुछ बच्चे जो हैं या कुछ लोग जो हैं वो इस त्योहार को गंदा करने की कोशिश करते हैं, अंडा, गोबर या इस तरह की चीजों से एक दूसरे को मारते हैं, वो अच्छी बात नहीं है। किसी भी त्योहार की गरिमा क्या है, जब हम उसको अच्छे ढंग से, अच्छे तरीके से, सोफिस्टिकेटेड तरीके से मनाएँ, ठीक है। हाँ, फूलों की होली खेली जाती है। अब तो यहाँ पे भी लोग ऑर्गेनिक होली लेके आते हैं, फूलों की होली घर में बना लेती हैं लेडीज, ठीक है ना, वो ज्यादा बेटर है, मुंह वगैरह खराब होते हैं। हाँ ठीक है, होली के कलर्स बन जाते हैं घर में। तो आप ये सब लिखेंगे, जो भी आप अपने आसपास देखते हैं, जो होली वाले दिन आप करते हैं वो लिखें। मेरे ख्याल से इजीली 120, 150 तक आपके वर्ड्स हो जाएंगे। लास्ट में आप लिख सकते हो कि इस तरह कुछ लोग गंदे तरीके से होली मनाते हैं, जो गलत बात है। जैसे हम दिवाली का त्योहार लिखते हैं तो लिखते हैं ना कि कुछ लोग इस दिन जुआ खेलते हैं, जो गलत बात है। तो इसी तरह डीमेरिट्स भी आपने बता देने हैं कि कुछ लोग क्या है इस त्योहार को गंदा करने के लिए इस तरीके से ये करते हैं, जबकि हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। अंडे की बदबू बदबू डाल के ये वो कोई होली नहीं होती। होली मीन्स कि कलर से खेली जाए, रंगोली बनाई जाए, गुलाल उड़ाया जाए, कितना मजा लगता है कलरफुल देखने में, है ना। पर एक दूसरे को इस तरह जबरदस्ती मार के, गोबर में गिरा के या कालख ग्रीस मुंह पे, वो कोई होली नहीं है, वो बदतमीजी है, ठीक है ना। तो इस तरह आपने इसका होली का त्योहार जो है वो लिखना है। आप सभी कुछ लिखेंगे जो आपके घरों में होता है, जो आप उस दिन खाते हैं पीते हैं अपने ढंग से। और कोई इतनी मैं वो नहीं सोचना चाहता कि मैं अपने आप लिख सकता हूं, तो बुक आपकी हेल्प कर रही है। आपकी बुक में दिया गया है होली का त्योहार, गोटा चाड़िए, जैसे <laughs> इस दिन गोटा भी लगता है, पता है इस दिन भांग भी आ, मंदिरों के आसपास खूब भांग छानी जाती है, लोग पीते हैं इस दिन, होली के त्योहार के दिन भांग के पकौड़े चलते हैं। या आप देवी तालाब मंदिर जाओ, देखा है जालंधर का देवी तालाब, तो वहां बाहर एक साइड पे वो भांग गोल गोल के वो सरदाई बना बना के देते हैं, मीठी बहुत टेस्टी होती है। तो आ, हाँ पीनी नहीं है पर बच्चे नहीं पीते हैं, ठीक है। तो वो सब आप इसमें सब कुछ लिख सकते हैं, ठीक है। आप जानते हैं होली का त्योहार कैसे मनाया जाता है, बहुत इजी है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। आप अपने ढंग से लिख सकते हैं। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो वो अपनी बुक की हेल्प ले सकता है, बुक में सब कुछ दिया गया है। अब अगला टॉपिक लेते हैं हमारा राष्ट्रीय ध्वज। आपकी बुक में ये है पांचवा पैराग्राफ। हमारा राष्ट्रीय ध्वज किस कौन कौन जानता है, इसके बारे में क्या क्या जानता है, यहीं पे आज हम क्लियर कर लेते हैं। चलो जी, क्या क्या? हाँ इंडियन फ्लैग, हमारा राष्ट्रीय झंडा, नेशनल फ्लैग। चलो जी बताओ, हर राज्य, राष्ट्र का, हर देश का एक ध्वज होता है, ठीक है ना? हर किसी के पास राष्ट्रीय मतलब हमारी जो कॉमन चीजें हैं, जैसे हम सभी जानते हैं हमारा राष्ट्रीय फूल क्या है, कमल है। हमारा राष्ट्रीय पक्षी क्या है, मोर है। हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है, बाघ, चीता है, ठीक। तो इस तरह जो चीजें हैं, क्या है, चीता नहीं है, टाइगर उसको वही बोलते हैं, बाघ, चीता ही बाघ होता है, थोड़ा फर्क होगा, पैंथर चीता एक ही बात हो जाती है, ठीक। तो बाघ चीता जो है हमारा राष्ट्रीय पशु है। ध्वज जो है वो एक चीज है। हमारा राष्ट्रीय गान क्या है, हमारा राष्ट्रीय गीत क्या है, दोनों अलग अलग हैं। गान क्या है जो हम गाते हैं, जन गण मन, और गीत क्या है, वंदे मातरम, ठीक है। तो इन चीजों का भी ध्यान, ज्ञान और गीत दोनों अलग अलग हैं हमारे। राष्ट्रीय गान जनगण मन, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, ठीक। तो इस तरह हर चीज जो है एक देश का एक स्टेटस होता है, उस हिसाब से उसकी हर एक चीज एक नेशनलाइज चीज होती है, एक राष्ट्रीय चीज होती है। तो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है जो है वो तीन रंगों से बना है, ठीक है। हर देश का अपना एक राष्ट्रीय ध्वज होता है। हमारा राष्ट्रीय ध्वज जो है वो तीन रंगों से बना है। सबसे पहले ऊपर है केसरी, नीचे है सफेद और तीसरे उसमें है हरा रंग। तो आपने इन तीनों का सिंबल बताना है कि केसरी रंग किसका प्रतीक है, बताइए। त्याग, बलिदान, शौर्यता का प्रतीक जो है वो क्या है? ये देखो, हर राष्ट्र, हर स्वतंत्र देश का देश का एक राष्ट्रीय ध्वज है। हमारे देश का भी एक राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, ठीक। हमारे ध्वज का नाम क्या है? तिरंगा। क्योंकि क्यों तिरंगा है? क्योंकि इसमें तीन रंग समाये हैं। ये आप सब लिख सकते हैं कि हम इसे तिरंगा क्यों कहते हैं। हम इसे तिरंगा कहते हैं क्योंकि इसमें तीन रंगों का समावेश है या इसमें तीन रंग शामिल किए गए हैं। केसरिया रंग ऊपर की पट्टी का है जो त्याग और बलिदान का प्रतीक है। बीच में जो सफेद रंग है वो शांति का प्रतीक है और प्यार का प्रतीक है। और सबसे नीचे जो हरा रंग है वो खुशहाली और हरियाली का प्रतीक है, ठीक है। इसलिए हमने ये तीन रंग इस झंडे में शामिल किए हैं। आगे झंडे के बीच में अशोक चक्र है, सब जानते हैं ना जो बीच में बना है, झंडे के बीच में अशोक चक्र है और उसकी डंडियां कितनी है, ये जीके में भी क्वेश्चन आता है, how many strokes are there in national flag आता है ना, तो there are 24 strokes. तो आपकी इसमें कितनी तीलियां हैं? 24।
तो ये भी लिखेंगे आप। उसके बाद ये हमें गतिशील और कार्यरत रहने की प्रेरणा देती हैं। ये चक्र सारनाथ के बने अशोक के सिंह स्तंभ से लिया गया है। तो आप ये बता सकते हैं कि ये जो गोल चक्र जिसकी आप अब 24 डंडियाँ हैं, ये कहाँ से लिया गया है? ये अशोक के स्तंभ से लिया गया है। आपने देखा है अशोक का स्तंभ, उसमें भी दिया है, प्रियम्बल में भी दिया जाता है, हमारे संविधान में भी दिया जाता है। तीन शेर बने हैं, एक सामने, एक इधर और एक, है ना? उसके नीचे जो है वो हमारा वो अशोक स्तंभ है जो उसमें से हमने ये झंडे का गोल वाला पोर्शन जो है वो उठाया है। ये सब आप बातें लिखेंगे। उसके बाद हम अपने ध्वज का बहुत सम्मान करते हैं। बहुत सारे राष्ट्रीय प्रोग्राम्स में लाल किले में हमेशा जो झंडा है वो लहराया जाता है और वहाँ पे ही लगा रहता है बहुत सारे प्रोग्राम में। जब तक हाँ जितने भी देश से रिलेटेड या हम कोई भी त्योहार मनाते हैं, जैसे 26 जनवरी हो गई है 15 अगस्त हो गए हैं, तब जो इसका सम्मान किया जाता है, लहराया जाता है, ठीक है? बड़ी बड़ी सरकारी बिल्डिंग्स में झंडा लहराया जाता है, ये सब आप लिखेंगे, ठीक है? सब आपको इसको ही खींच खींच के लंबा करना है कि हमारी ये जो इसके रंग किस चीज़ के प्रतीक हैं, ये कहाँ से लिया गया है, आप ये चक्र भी लिख सकते हैं कि इसका रंग क्या होता है, नीले रंग का होता है, ठीक है? ये भी याद रखें, ये भी लिख सकते हैं आप। तो इस तरह राष्ट्रीय ध्वज भी मेरे ख्याल से कोई मुश्किल नहीं है। किसी को कोई कुछ पूछना है, एक मिनट, ये जो ऑनलाइन बैठे हैं सब चुप क्यों है आज इतने? हैं? सो रहे हैं सब? हैं? किसी को कुछ पूछना नहीं है बेटा? एवरीथिंग इज़ क्लियर ऑनलाइन जो बैठे हैं सारे, हमारा राष्ट्रीय ध्वज, क्या लिखोगे सबसे पहले? जब जी, करूँ आपको अनम्यूट बताओगे? है ही नहीं, पता नहीं कहाँ है ये। जब जी मुझे आप मिल नहीं रहे हो इसमें। वेट चलो, करो जरा आपने आपको अनम्यूट
मैम हम लिखेंगे कि सभी सभी देशों का एक राष्ट्रीय ध्वज होता है।
एक मिनट बेटा, आवाज़ नहीं सुनाई दे रही। जब जी ज़ोर से बोलिए बच्चे।
मैम हम पहले लिखेंगे कि सभी देश का एक राष्ट्रीय ध्वज होता है।
हाँ शुरुआत हम यही करेंगे कि हर राष्ट्र का, हर राष्ट्र का, हर देश का एक राष्ट्रीय ध्वज होता है। तो हमारे राष्ट्रीय ध्वज का नाम क्या है? तिरंगा है। ठीक? तो तिरंगा हम इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि इसमें तीन रंगों का समावेश किया गया है या इसमें तीन रंग शामिल किए गए हैं, मिक्स किए गए हैं। ठीक?
समावेश के स्पेलिंग लिखूं? ठीक है जी? इसमें तीन रंगों का समावेश किया गया है या इसमें तीन रंग शामिल किए गए हैं। सबसे ऊपर केसरी रंग है। केसरी रंग त्याग और बलिदान का प्रतीक है। उसके नीचे हमें सफ़ेद रंग दिया गया है जो कि शांति और प्यार का प्रतीक है। सबसे अंत में हमें हरा रंग दिया गया है जो खुशहाली और हरियाली का प्रतीक है। इस प्रकार हमारे देश में जो चीज़ें हम चाहते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हो, हमने उसका समावेश अपने तिरंगे झंडे में लिया है। और इसके बीच में हमने अशोक चक्र से चक्र लिया है, अशोक स्तंभ से चक्र लिया है, जिसमें चार, चौबीस तीलियाँ होती हैं। ये भी आ, हमें क्या संदेश देता है? ये चक्र हमें निरंतर गतिशील, हमेशा चलते रहने का संदेश जो है वो देता है। ठीक है? इतना आप लिखेंगे, उसके बाद लिखेंगे कि हम अपने ध्वज का बहुत सम्मान करते हैं। देश में जितने भी राष्ट्रीय त्योहार मनाए जाते हैं, जैसे कि 26 जनवरी है या 15 अगस्त है, उस वक्त इस ध्वज को लहराया जाता है। इवन कि अगर कहीं भी किसी भी कार्य का समापन होता है, किसी समारोह का समापन होता है, तब हम उसके समापन में राष्ट्रीय गान गाकर जो तिरंगा है उसके सम्मान में सब खड़े होते हैं। ठीक है? तो ये सब बातें आप लिखेंगे किसी भी समारोह का, जैसे क्या कहते हैं, उद्घाटन भी हो सकता है या आरंभ भी हम लोग झंडा फहरा कर करते हैं। ये सब बातें आपने अपने इस राष्ट्रीय ध्वज में देनी है। ठीक है? कोई प्रॉब्लम नहीं है दोनों में? होली का त्योहार कैसे मनाया जाता है, अच्छी ढंग से लिख सकते हो। हमारा राष्ट्रीय ध्वज में भी आपने देश प्रेम की लाइनें भी लिखनी है, क्यों और क्या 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 किस लिए उसमें रंग लिए गए हैं, चीजें ली गई हैं, ये सब इसमें आपने बताना है। ठीक है? टाइम कितना रह गया है कि हम विराम चिन्ह कर सकें? अब इस दोनों अनुच्छेद में किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? हाँ, निरंतर गतिमान रहने का और लगातार कार्य करते रहने का संदेश देता है। ठीक है बेटा, ये लिख सकते हैं। हाँ जी बेटा बोलो। बिल्कुल, हमें निरंतर देश की तरक्की के लिए या प्रगति के लिए कार्य करते रहने की प्रेरणा जो है वो अशोक चक्र देता है। राइट? टाइम देखो, विराम चिन्ह कर सकते हैं हम। विराम चिन्ह वैसे आपको याद है ना, थोड़े बहुत रिकॉल कर लेते हैं फटाफट से।
आपको इसकी ना एक वो एक्सरसाइज भेज दूँगी। विराम चिन्ह। रफ कॉपी पे कर लेना, ठीक है? सबसे पहले पूर्ण विराम क्या होता है, जल्दी से बताओ। जब हम सेंटेंस खत्म करते हैं तो ये लगती है जो डंडी, इसको हम क्या कहते हैं? पूर्ण विराम। अर्ध विराम। किस तरह का कॉमा? इस तरह बिंदी लगाकर इस तरह का कॉमा, इसे हम क्या कहते हैं? अर्ध विराम। मतलब जब दो सेंटेंस हो और दोनों के बीच हमें पॉज देना हो, दो सेंटेंसेस के बीच में, मैं बार बार बताती हूँ इस चीज को गलत नहीं करना। अर्ध विराम क्या होता है? जब दो सेंटेंसेस के बीच में, रात बीत गई उसके बाद अर्ध विराम लगाकर सुबह हो गई, सुबह हो गई एक पूरा सेंटेंस है, रात बीत गई एक पूरा सेंटेंस है, ठीक है? तो इस तरह उनके बीच में क्या लगेगा? ये वाला अर्ध विराम। अब अल्प विराम, सिंपल कॉमा। राम श्याम गीता खेल रहे थे, राम कॉमा गीता कॉमा श्याम खेल रहे थे, तो दोनों इन तीनों में क्या लगेगा? कॉमा। इसे हम क्या कहते हैं? अल्प विराम। जब हम थोड़ा सा पॉज देना चाहते हैं, अर्ध विराम जब दो वाक्यों में हम पॉज देते हैं तो वो क्या होता है? अर्ध विराम। जब बिल्कुल छोटा सा विराम देना हो हमें शब्दों में तो क्या होता है? अल्प विराम। प्रश्न चिन्ह, क्वेश्चन मार्क, वेरी गुड। जब भी हम कोई प्रश्न पूछते हैं तो हम इस तरह क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। उसके बाद विस्मय, इस तरह जब हम सुख दुख खुशी हैरानी गम इस तरह के जो भाव प्रकट करते हैं तो क्या होता है? विस्मय बोधक। आपको बेटे इनके नाम वैसे पता होने चाहिए, लेकिन पेपर में कैसे आएगा? वाक्य में विराम चिन्ह लगाएँ।
मैम इसकी टाइप्स यानी कि हमें आइडेंटिफाई करना है कि इसकी टाइप्स।
नहीं, वो नहीं आएगा। आपको वाक्य दिए जाएँगे, उसमें आपको ये होगा कि विराम चिन्ह लगाएँ, ठीक। अब आइए विवरण चिन्ह, यहाँ लिखें। विवरण चिन्ह क्या होता है? इस तरह का। मैंने आपको क्या बताया था, विवरण का मतलब होता है जब हम कोई चीजें एक्सप्लेन करते हैं तो वो क्या कहलाता है? विवरण चिन्ह। संज्ञा के तीन भेद हैं, आगे इस तरह का चिन्ह लगाकर हम क्या लिखेंगे? व्यक्तिवाचक, भाववाचक और जातिवाचक, ठीक। तो इसे हम क्या कहते हैं? विवरण चिन्ह। अब योजक, इस तरह का हाइफन दो शब्दों के बीच में, विलोम शब्दों के बीच में या दो शब्दों के बीच में, हरे हरे, पाप पुण्य, दिन रात, जब इस तरह हम लिखते हैं तो वो क्या होते हैं? योजक चिन्ह। अब आइए कोष्टक। ये ब्रैकेट को हम क्या कहते हैं? कोष्टक। ये भी ये भी। जब भी हमें कोई नाटक या हम कहानी पढ़ते हैं, कोई मन की बात जिसको हम हिडन रखना चाहते हैं, वो उसने देखा गुस्से से। अब गुस्से से चूँकि हम कहानी पढ़ रहे हैं, हमें नहीं पता चलेगा उसने देखा, किस ढंग से देखा तो उस फीलिंग को एक्सप्रेस करने के लिए हम ब्रैकेट में उसको क्या लिख देते हैं गुस्से से। तो इस तरह हम ब्रैकेट का इस्तेमाल करते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? कोष्टक। ठीक, इसे क्या कहते हैं? कोष्टक। उसके बाद विवरण, कोष्टक और कौन कौन से होते हैं? लाघव। लाघव चिन्ह इस तरह के छोटा सा बिंदी हम लगाते हैं जिसमें हम आ, पूरा शब्द ना लिखकर शब्द को आधा लिखते हैं जैसे डॉक्टर लिखा जाता है पूरा लिखते हैं ना इस तरह। तो अगर इसको आधा लिखना हो तो हम इस तरह लिखते हैं। ठीक? तो ये क्या है? लाघव चिन्ह। इसे हम क्या कहते हैं? लाघव चिन्ह। लाघव का मतलब होता है छोटा, लघु। तो जब हम बड़े शब्दों को छोटे रूप में लिखते हैं तो हम लाघव चिन्ह का इस्तेमाल करते हैं। कईयों के नाम होते हैं बहुत बड़े, जैसे एपीजे कलाम हम बोलते हैं तो ए डॉट पी डॉट ऐसे लगाते हैं ना। तो हिंदी में भी जब आप लिखते हैं एपीजे कलाम, ए लिखकर, ए की मात्रा लिख के उसके बाद हम क्या लगाते हैं? लाघव चिन्ह लगाते हैं। जबकि उनका पूरा नाम क्या है? अब्दुल कलाम, है ना? तो उस हिसाब से लाघव चिन्हों का इस्तेमाल बड़े शब्दों को छोटा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और निर्देशक चिन्ह, जब हम किसी को कोई निर्देश देते हैं, अध्यापक ने कहा बाहर चले जाओ, निर्देश दिया गया, ठीक, कोई कमांड दी गई, तो ये क्या है? निर्देशक चिन्ह। बाकी हम बाद में करेंगे नेक्स्ट उसमें।